सावन के दूसरे सोमवार के अवसर पर पूरे देश में बोल बम का नारा गूंज रहा है। भक्त शिवालयों में पहुंचकर शिव जी का जलाभिषेक कर रहे हैं। बाबा की नगरी बाबा धाम में भी लाखों की संख्या में शिव भक्त भोलेनाथ की पूजा अर्चना के लिए पहुँच रहे हैं। हर साल सावन के प्रत्येक सोमवार के अवसर पर कुछ ऐसा ही नज़ारा देखने को मिलता है। लेकिन इस साल सावन के दूसरे सोमवार का महत्व कई कारणों से बढ़ गया है। इस साल सावन के दूसरे सोमवार के अवसर पर कई शुभ संयोग बने हैं, जो भक्तों को उनकी पूजा और श्रद्धा का लाभ भरपूर दिलाने वाले हैं। इसकी पहली बड़ी वजह यह है कि सावन के दूसरे सोमवार को संध्या काल में त्रयोदशी लग जाने से इस दिन सोम प्रदोष व्रत हो गया है। प्रदोष व्रत भी भगवान शिव की कृपा पाने के लिए किया जाता है। इनमें भी कृष्ण पक्ष का प्रदोष विशेष महत्व रखता है। सोमवार के साथ प्रदोष व्रत होने से सावन का दूसरा सोमवार शिव भक्तों के लिए शिव की खास कृपा लेकर आया है। कहते हैं, इस शुभ संयोग में शिव जी का अभिषेक सभी मनोरथों, खास तौर पर संतान सुख की इच्छा रखने वालों के लिए काफी फलदायी होता है। जो लोग सोमवार के साथ प्रदोष व्रत का भी लाभ लेना चाहते हैं, उन्हें संध्या के समय सूर्यास्त से पहले भगवान शिव का पंचामृत यानी दूध, घी, गंगाजल, शहद और दही से अभिषेक करना चाहिए। अगर पंचामृत अभिषेक करने में कठिन हो तो केवल दूध या गंगाजल से शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। शिव पुराण के अनुसार यह अभिषेक भक्तों के लिए बहुत ही लाभकारी माना गया है। सावन के दूसरे सोमवार पर दूसरा शुभ संयोग यह है कि इस दिन स्वार्थ सिद्धि योग बना है, जो सूर्योदय से सूर्यास्त तक रहेगा। यानी इस अवधि में आप कोई भी शुभ कार्य करेंगे तो आपको उसका शुभ फल प्राप्त होगा। आप अपनी मनोकामना के साथ भगवान शिव की पूजा करेंगे तो शिव जी भी आपकी जरूर सुनेंगे। तीसरा उत्तम संयोग यह है कि इस दिन अमृत सिद्धि योग भी बना है। इस योग में गंगा स्नान, शिव जी और विष्णु जी की पूजा अमृत के समान फलदायी होता है। इससे अकाल मृत्यु का भय दूर होता है। इस शुभ योग के बारे में कहा गया है कि इस योग में जो पुण्यदायक काम हैं उन्हें करने से अमृत तुल्य लाभ मिलता है। इसलिए इस योग में दान, ध्यान, योग, मंत्र सिद्धि का प्रयास करना चाहिए। यह शुभ योग भी आज सूर्योदय से सूर्यास्त तक रहेगा। हर साल बाबा धाम में लाखों की संख्या में भक्त अपने मनोकामना को लेकर इसी तरह बाबा की नगरी पहुँचते हैं और पूरे श्रद्धा भाव से शिव की पूजा आराधना करते हैं।
सावन के मौके पर बाबा धाम में सुरक्षा के भी कड़े इंतजाम किए जाते हैं, क्योंकि लाखों की भीड़ वहां पे एकजुट होती है। हर तरफ बोल बम के नारे गूंजते हैं।
कांवरिया का लोग कांवरिया लोग।